ओम शांति। सदगति दाता, पतित पावन, निराकार शिव पिता, संगम युग पर आकर हम बच्चों को याद की गुप्त मेहनत करना सिखाते, हमें ज्ञान का तीसरा नेत्र देते और ग्रस्त व्यवहार में कैसे कमल पुष्प समान पवित्र रहना है उसकी विधि भी स्पष्ट करते हैं। आइए रिवाइज करते हैं आज के 29 सितंबर 2021 के महावाक्यों को। शिव बाबा संगम युग पर आकर क्या करते हैं? भटकने से छुड़ाते, पढ़ाते, राजयोग सिखाते, पावन बनाते, ब्रह्मा में प्रवेश कर स्वर्ग स्थापन करते, सुखधाम शांतिधाम जाने का रास्ता बताते, दुख से लिबरेट करते, यज्ञ रचते, ब्रह्मा द्वारा ब्राह्मणों की रचना रचते, आत्माओं को शिक्षा देते, स्पिरिचुअल नॉलेज देते। किसे क्या कहा जाता है? मनुष्य से देवता बनने को सेकंड में जीवन मुक्ति, भगवान को बाबा, सतयुग को सुखधाम, कलयुग को दुखधाम, सदगति को सुख गति, दुर्गति को दुख गति, कलयुग अंत और सतयुग आदि को पुरुषोत्तम युग, पांच विकारों रूपी माया को रावण, स्वर्ग को सतयुग। बाबा को याद करने से हम बच्चों को क्या फायदे होंगे? बाबा की दिल पर चढ़ते, पांच विकारों को जीत लेते, पाप भस्म होते, खुशी रहती, विकर्म विनाश होते। ज्ञान अंजन सतगुरु दिया, अज्ञान अंधेर विनाश। ये गायन तो गाते, परंतु दुनिया वाले इसका अर्थ नहीं जानते। वे अभी भी भटक रहे हैं, भगवान को ढूंढ रहे हैं और शिव बाबा ने स्वयं इस धरा पर आकर स्वयं की पहचान दे हमें भटकने से बचा लिया। तो बाबा ने आज कंट्रास्ट स्पष्ट किया, दुनिया वाले भटक रहे हैं और हम बाबा के बच्चों ने पा लिया। उस अंतर की स्पष्टता बाबा ने किस प्रकार की, आइए देखते हैं। भक्ति में भगवान को पाने के लिए दर दर भटक रहे थे, बाबा ने हमें भटकने से छुड़ा दिया। मनुष्य बेचारे ठोकरे खा रहे हैं, अभी हमें वह मिल गया। मनुष्य वापस जाने का रास्ता ढूंढ रहे हैं, बाबा हमें साथ ले चलने की तैयारी करा रहे हैं। भक्त याद कर रहे हैं, हम आत्माओं को तीसरा नेत्र मिल चुका है। मनुष्य तमो प्रधान कनिष्ठ हैं, हम सतो प्रधान उत्तम बन रहे हैं।
आज की मुरली के अनुसार शिव बाबा की महिमा, ज्ञान सागर, पतित पावन, सदगति दाता, सर्वशक्तिमान, दुख हर्ता, बेहद का बाप। कौन सी बातें हम बच्चे जानते हैं? हम पांच विकारों पर जीत पा रहे हैं। अब ब्राह्मण देवता क्षत्रिय धर्म की स्थापना हो रही है। जो पास्ट हो चुका है वह फिर अब होना है। इस ज्ञान यज्ञ में पुरानी दुनिया की आहुति पड़नी है। यह महाभारत लड़ाई इस यज्ञ से प्रज्वलित हुई है। आज की मुरली के अनुसार गायन कौन-कौन से हैं? पेट से मूसल निकले, बनी बनाई बन रही, ब्राह्मण देवी देवताएं नमः, माया जीते जगत जीत। हमें धारणा क्या करनी है? अविनाशी ड्रामा के राज को बुद्धि में रख किसी को भी दोषी नहीं बनाना है। पुरुषोत्तम बनने का पुरुषार्थ करना है। इस थोड़े समय में बाप से पूरा वर्षा लेना है। डबल अहिंसक बनने के लिए किसी पर भी क्रोध नहीं करना है। विकारों का दान दे सर्वगुण संपन्न बनने का पुरुषार्थ करना है। ये थी आज की मुरली की विशेष बातें। आज हम सारा ही दिन इस बात पर गौर करें, हमें नई दुनिया में सर्वगुण संपन्न सोलह कला संपूर्ण बनकर जाना है। उसकी तैयारी अभी करनी है। इसके लिए सारे गुणों की धारणा इसी युग में करनी है और ख़ास तौर पर क्रोध पर अटेंशन देना है। कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा आज की मुरली की कौन सी पॉइंट से आपको नशा चढ़ा जिसे आप धारण करेंगे। ओम शांति।